नरेंद्र मोदी जब आए तो सब सबका कहना है कि नरेंद्र मोदी आए हैं तो हिंदुस्तान का अस्तित्व बचा हुआ है। आप इस पे क्या कहेंगे?
हम ये कहेंगे सबसे पहले अपने Bihar को देख लीजिए। हमारे मुख्यमंत्री गंजेरी छाप दारू बंद करवा के सबको गांजा पियाने के लिए देख लीजिए, वहाँ पे महावीर मंदिर के सामने गांजा बिकता है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, ठीक है।
हाँ सबसे पहले कमी
सबसे पहले सबसे पहले मुख्यमंत्री का कमी है दारू बंद करवा के गंजेरी छाप।
नहीं, महँगाई कम नहीं है, क्योंकि जनसंख्या कम होगा तो महँगाई कम होगा, जनसंख्या का पॉपुलेशन बढ़ेगा तो महँगाई बढ़ेगा ही।
पैसे नहीं है तो पैसे रहेगा तो घर में जाएँगे ना, पैसे के बगैर घर में चढ़ने नहीं देते हैं। कहाँ जाएँगे?
आपको लगता है सरकार चेंज होगा तो काम भी आएगा?
सरकार चेंज होंगे कि नहीं मेरे को वो नहीं कहना है, मेरे को काम चाहिए हम लोग को, हम लोग भूखे मर रहे हैं यहाँ।
सिर्फ घर में नल जल चला देने से पानी पी के तो कोई कुछ होगा नहीं। और बात रहा रोड बना रहे हैं तो रोड पे हम लोगों को चलने के लिए गाड़ी चाहिए, गाड़ी के लिए पैसा चाहिए। और सबसे बड़ा चीज़ है रोज़गार, रोज़गार रहेगा नहीं, पैसा आएगा नहीं।
सरकार किसी की भी हो, भ्रष्टाचार खत्म नहीं होगी, लेकिन ये है कि प्रधानमंत्री जो स्कीम चला रहे हैं डायरेक्ट वाला, जो सेंट्रल से डायरेक्ट वाला, उसके आगे वो बहुत बढ़िया एजेंडा है, जिससे गरीब फुटपाथियों को सब सभी को कुछ न कुछ कुछ न कुछ मिला है।
अब गरीब सबको खाने के लिए हो गया है तैयो तैयो गरीब सब कह रहा से लालू लालू एथी है लालू कोई वैसा किया था दीदी तब न जेल गया है। नहीं कुछ करता तो जेल जाता कभी नहीं जेल जाता है। लेकिन मोदी सरकार लालू से भी अच्छा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the HD News, मैं हूं आपके साथ शालिनी सिंह। लोकसभा चुनाव आने को है, अब ऐसे में बीजेपी की तरफ से फिर से मोदी सरकार का नारा गूंज उठा है। इसी को लेके मैं जनता के बीच आ गई हूँ। आखिरकार जनता है तो सरकार है। चलिए जनता से जानते हैं कि ये मोदी सरकार फिर से आने वाले हैं या नहीं। एक नारा आ रहा है, फिर से मोदी सरकार, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? क्या फिर से मोदी सरकार आने वाली है?
जी, फिर से मोदी सरकार आने वाली है। चौबीस में पूर्णतः तीसरी बार मोदी सरकार आने वाली है।
तो आप जैसे आप चाह रहे हैं कि बीजेपी ही अब आए।
बीजेपी आए, बीजेपी देश के लिए अच्छा है। सारे काम देखिए, स्टेशन का काम देख लीजिए कितना साफ़ सफाइया हो रहा है, रोज़गार भी मिल रहा है बच्चे लोग को। और फिर से हम लोग का कहना है कि फिर से तीसरी बार बीजेपी सरकार आए।
महंगाई जिस कदर बढ़ चुकी है, आप महंगाई देख ही रहे, हर चीज़ का टैक्स बढ़ गया है, तो आपको क्या लगता है सरकार बदलेगी तो क्या महंगाई भी कम हो जाएगी?
नहीं, महंगाई कम नहीं है, क्योंकि जनसंख्या कम होगा तो महंगाई कम होगा, जनसंख्या का पॉपुलेशन बढ़ेगा तो महंगाई बढ़ेगा ही।
लोकसभा चुनाव अमित शाह जब आए थे तो बोले थे चालीस का चालीस सीट उनको मिलेगा, तो क्या लगता है आपको चालीस सीट मिलेगी?
चालीस में चालीस नहीं, चालीस में पैंतीस मिल जाएगी।
पाँच किसे आप दे रहे हैं?
पाँच इधर हमारे मुख्यमंत्री जी को मिल जाएगा जदयू से।
तो आपको क्या लगता है अगली बार CM कौन बनेगा?
अगली बार CM तो चेंज होना चाहिए, क्योंकि सोलह साल ही है, सोलह साल आरजेडी रहा, बत्तीस साल कार्यकाल देख ली Bihar का क्या हाल रहा। तो इस बार चेंज होने वाला होने को चाहिए। पच्चीस में चेंज मतलब हम लोग का राय है कि पच्चीस में मुख्यमंत्री चेंज हो।
अच्छा, लोगों का कहना है कि मोदी सरकार जब से मोदी जी आए हैं तब से हिंदुस्तान का अस्तित्व चेंज हो गया है, आप इसको कैसे देखते
चेंज तो हुआ है, आप भी खुद देख रही हैं कितना चेंज हुआ है। बस रही बात बेरोजगारी और महंगाई की, तो पॉपुलेशन बढ़ेगा तो सब बढ़ेगा ही, ये तो निश्चित बात है। और नया सरकार आएगी तो ये नहीं कह सकते कि नई सरकार आएगी तो पूर्णतः ही सब महंगाई कम होगा, महंगाई कभी कम नहीं होगा।
हैं? बीजेपी की तरफ से, तो आप क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, हम लोग टीचर हैं, कोई भी गवर्नमेंट है सही है, तो इसलिए कोई विशेष प्रॉब्लम नहीं है। ये अपने अपने सोच का बात है कि कौन गवर्नमेंट जो है बेहतर है, कौन गवर्नमेंट ख़राब है, अपना थिंकिंग पर डिपेंड करता है।
कश्मीर में कांग्रेस पार्टी थी तो तीन सौ सात हटा नहीं था, फिर धारा तीन सौ सात आखिर हट हटा, मोदी सरकार जब आए, राम मंदिर का भी ये आयोजन हुआ, तो फिर आप उसे कैसे देखते हैं?
देखिए, बात तो है कि इनके आने से कुछ चेंजेज हुआ है, पहले से ज़्यादा थोड़ा सा एक्शन स्ट्रिक्ट लेते हैं, लेकिन ऐसी घटना पहली बार नहीं हुई है कि मतलब परिवर्तन आया है। पहले भी जब इंदिरा गांधी थी उस समय भी आया था। तो बात यह है कि एक स्ट्रिक्ट लीडर की ज़रूरत है और अभी अपोनेंट में कोई उस प्रकार के लीडर नहीं है, तो इसलिए फ़िलहाल अभी वही बेहतर है।
अगर Bihar में योगी सरकार, अगर CM बन जाए योगी जी, तो आप इसे क्या कहेंगे?
देखिए, योगी जी भी बेहतर मुख्यमंत्री हैं, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है, लेकिन अगर Bihar में भी हो जाए तो बेहतर ही होगा, काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि कोई भी डिसीजन जो तुरंत ले उससे बेहतर और कुछ हो नहीं सकता किसी के विदाउट प्रेशर में।
अगर युवा में CM बनाने की बात हो तो तेजस्वी यादव या फिर चिराग पासवान, आप इस क्या किसको चूज करेंगे?
मेरे समझ से युवा जो है किसी भी बड़ा पोस्ट के लिए उसे सेलेक्ट नहीं करना चाहिए। रीज़न है यंग ब्लड जो है किसी भी कार्य के लिए तुरंत एक्शन में आ जाता है और ये सब डिसीजन जो है जो बड़े पोस्ट के लिए उसको डिसीजन थोड़ा संयम से रखना चाहिए। इसलिए यंग वर्ड के लिए वो, वो जैसे PM का पोस्ट हो या फिर चीफ मिनिस्टर का पोस्ट हो, यंग के लिए है ही नहीं, क्योंकि इस पर कंट्रोल रखना चाहिए ना, क्यों इस पोस्ट के बाद उसके पास बहुत पावर आ जाएगा और यंग ब्लड तुरंत कहीं से भी स्ट्राइक हुआ उसको तुरंत कहेगा कि इसको कुछ करो, तो देयरफॉर हमें हमारे समाज से कोई यंग ब्लड आना ही नहीं चाहिए।
अच्छा, बीजेपी कहती है कि मुख्यमंत्री जो है प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रही है, तो आपको क्या लगता है?
कहने के लिए तो बहुत लोग बहुत कुछ कहते हैं, अब इसमें कितनी सच्चाई है ये तो आप लोग जो फ्लैश करते हैं वही जनता देख पाती है, न्यूज़ के द्वारा जो फ्लैश होता है। अब रियल में कौन क्या कह रहा है, कौन क्या कर रहा है, ये दरअसल आदमी के सोच पर डिपेंड करता है कि कहाँ विकास हो रहा है। आज के डेट में सब कोई जो है मोबाइल से जुड़ा हुआ है, सबके पास सोशल साइट है, तो जहाँ विकास हो रहा है आज किसी कोई भी किसी के प्रेशर में है नहीं, तो जहाँ उसको विकास जहाँ दिखाई दे रहा है, ऐसा नहीं कि आज बीजेपी का गवर्नमेंट है तो उसका ही जो है हर एक जगह पार्टी जीत रही है, ऐसा नहीं है। जैसे बगल में जहानाबाद एक एरिया है, एक भी सीट नहीं जीती। तो बात ऐसा है कि जहाँ जो नेता उसके लिए कुछ कर रहा है उसको वोट दे रहा है। अब वो वाला बात नहीं है फलना कास्ट है, वो वो कास्ट है, कास्ट में बहुत स्तर पर नीचे हो गया है, इसलिए ये मायने नहीं रखता।
महागठबंधन की जब सरकार आई तो आपको लगता है काम कर रही है Bihar में?
देखिए, गठबंधन की सरकार तो काम करती ही है क्योंकि दोनों को डर होता है, इसमें डर जो है दोनों को होता है। रीज़न है कि अगर वो कुछ ज़्यादा गलत करेगा या वो बेहतर से काम नहीं कर पाएगा तो दूसरे पार्टी के साथ अटैच होगा, इसलिए गठबंधन की सरकार जो है वर्क तो करेगी ही करेगी।
Bihar Bihar में कंपनी बनना चाहिए, यहाँ काम नहीं मिलता है। हम लोग कहीं नहीं, हम लोग घूमते रहते हैं दिन भर, क्या करेंगे?
आप काम करने कहाँ जाते?
घर पैसे के लिए घर में लड़ाई होता है, कहाँ जाएंगे हम लोग?
तो
हम लोग
तो आप लोग वैसे अभी कर क्या रहे हैं?
अभी घूम रहे हैं, क्या करें, भूखे प्यासे घूमते रहते।
घर कैसे चला रहे फिर?
कुछ नहीं, घर नहीं चल रहा है, भागे हुए रहते हैं घर से।
भागने से घर थोड़ी चलता है।
पैसे नहीं है तो पैसे रहेगा तो घर में जाएंगे ना, पैसे के बगैर घर में चढ़ने नहीं देते हैं, कहाँ जाएंगे?
आपको लगता है सरकार चेंज होगा तो काम भी आएगा?
सरकार चेंज होंगे कि नहीं मेरे को वो नहीं कहना है, मेरे को काम चाहिए हम लोग को, हम लोग भूखे मर रहे हैं यहाँ।
सही बोल रहे हैं मैम, यहाँ पे बहुत सारी सरकार आई, बहुत सारी सरकार गई, लेकिन बेरोजगारी का वही है अभी तक। ये सिचुएशन चेंज नहीं हुआ है। बीजेपी का सरकार हो, आरजेडी का हो, जेडीयू का हो, किसी का भी हो, बेरोजगारी तो वही है ना।
लेकिन
यहाँ तक कि लेबर लोगों को भी काम नहीं मिल पाता है।
तो आप कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री का जो अभी मुख्यमंत्री कुछ काम नहीं कर पा रहे, यही कहना चाह रहे हैं आप?
हाँ बस
काम कर रही है मैम, बस रोड बनाने से और घर में नल देने से, सिर्फ पानी पी लेने से ही पेट नहीं भरता है। खाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है और पैसे के लिए कमाना पड़ता है। और कमाने के लिए पहले जॉब मिलना चाहिए, जो भी हो, कोई भी रोजगार हो, रोजगार मिलेगा तभी आदमी कमाएगा।
बीवी बच्चे को पालने के लिए रुपया चाहिए।
यहाँ पे रोजगार मिल नहीं रहा है तो पैसा रहेगा नहीं। सिर्फ घर में नल जल चला देने से, पानी पी के तो कोई कुछ होगा नहीं। और बात रहा रोड बना रहे हैं तो रोड पे हम लोगों को चलने के लिए गाड़ी चाहिए, गाड़ी के लिए पैसा चाहिए। और सबसे बड़ा चीज़ है रोजगार, रोजगार रहेगा नहीं पैसा आएगा नहीं।
गाड़ी के लिए पैसा तो चाहिए, लेकिन उसका पेट्रोल जितना महंगा हुआ है,
हाँ, पेट्रोल का भी दाम देख लीजिए, अभी आसमान छू रहा है। तो गाड़ी है भी तो जिसके पास है, अगर मीडियम क्लास फैमिली से बिलोंग करता है तो पेट्रोल नहीं आता,
तब यानी हम लोग को पैदल चलना होगा।
तो फिर वही करना पड़ेगा। हम लोगों के पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा उसके बाद, फिर पैदल चलना मजबूरी हो जाएगा, फिर पहले ज़माने जैसा टमटम के साथ चलना पड़ेगा। तो मैम
मेट्रो जब आएगा तो शायद गाड़ी की भी आवश्यकता ना हो पड़े।
मैम गाड़ी की आवश्यकता ना पड़े मतलब मेट्रो से चलने के लिए क्या फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट चलाएगी क्या मेट्रो? उसके लिए भी पैसा चाहिए होगा ना। मैम सबसे बड़ा मुद्दा है यहाँ पे बेरोजगारी। अगर सरकार को कुछ करना ही है तो सबसे पहला चीज़ Bihar में दो चार कंपनी को लाए।
आपको लगता है कि अ, सरकार जो मुद्दा है उसको उठाती भी है जल्दी या नहीं? बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है, लेकिन सरकार तो इस चीज़ को नहीं उठा रही है, जातिवादी यही सब उठता है हमेशा।
बस Bihar में अपना यही चल रहा है, जातिवाद ही चल रहा है, जातिवाद के अलावा और कुछ नहीं चल रहा है। जैसे बेरोजगार लोग, हम लोग कभी कभी प्रोटेक्ट करते हैं कि जॉब चाहिए हमको, बस पीट के भगा दिया गया। कभी गया कि मेरा एग्जाम सही नहीं हुआ, पीट के भगा दिया गया, और कुछ नहीं है मैम। हाँ यही देख लीजिए, पॉलिटिक्स में आ जाइए, पॉलिटिक्स करने के लिए जातिवाद करना है तो उसके लिए पूरा सपोर्ट है, नेता भी पीछे से सपोर्ट करेगा, लेकिन रोजगार के लिए आप रोड पे उतरो फिर तुरंत तुरंत लाठी चलने लगता है।
अच्छा, बीजेपी का कहना है कि अ, सर ये जो नीतीश सरकार है काफ़ी वो सबको ठग रही है, तो आप क्या कहेंगे? नीतीश सरकार सबको ठग रही है जनता को?
जनता को ठग रही है ये तो नहीं कह सकते, लेकिन जो वो बोलते हैं वो प्रॉपरली करते नहीं हैं। अभी देख लीजिए, ये अभी गठबंधन हो गया है ये तेजस्वी जी के साथ, वो बोले थे कि इतना रोजगार देंगे उतना रोजगार देंगे, लेकिन सिचुएशन सेम है, वो भी सरकार में आ गए। अभी उप मुख्यमंत्री है, डिप्टी CM है Bihar का, लेकिन वो तो खुद में उलझे पड़े हैं, वो लोगों का क्या भला करेंगे। अभी तो खुद से ही परेशान है, कभी ईडी से तो कभी कुछ कभी कुछ, पहले खुद से वो निकल जाए एक बार।
अच्छा ये बताइए, अभी जो ईडी वगैरह चल रहा है तो क्या बीजेपी का ये अ, ये है क्या, या फिर बीजेपी करवा रही है ये सब, या फिर ये सच पहला खाता खुलना अचानक से, ये कैसे आप देखते हैं इसे?
मैम ये बीजेपी अगर करवाती है तो बीजेपी उनके घर में तो पैसा रखवा के करवाएगी नहीं मैम, उनका स्कैम था पहले से तभी ऐसा हो रहा है। वो तो कोई भी सरकार किसी का भी हो, अगर उसका स्कैम रहेगा तो फिर उसका कोई भी अपोजिट सरकार हो वो करेगा, लेकिन वो उसके लिए कुछ किए होंगे तब ना, उसके लिए कुछ गलत किए हैं तभी तो, अनली इलीगल पैसा है उनके पास तभी तो ईडी का रेट पड़ा है उनके पास।
अच्छा राहुल अच्छा राहुल गांधी अभी अ, हाल ही में भारत जोड़ो यात्रा के, फिर उनका सदस्यता भी चली गई, तो उसमें आपको क्या लगता है बीजेपी का हाथ है?
नहीं मैम, बीजेपी का हाथ है, डायरेक्ट ऐसे नहीं बोल सकते हैं कि बीजेपी का ही हाथ है।
तो आप वही तो मैं पूछ रही हूँ, आप उस आपको क्या लगता है अचानक से राहुल गांधी का सदस्यता चली जाती है, फिर वो चुनाव नहीं लड़ेंगे?
सदस्यता जाने के लिए मैम वो पहले ये किए, मोदी को मोदी को डायरेक्ट टारगेट करके बोले, तो मोदी का टारगेट मोदी को टारगेट किए तो सिर्फ एक मोदी को ही टारगेट नहीं किया है आप, उस पूरे जाति को टारगेट किया है, तो उसके लिए तो केस बनता है ना। तो फिर केस बनता है तो जो नियम है, कानून है, कानून में है कि अगर ऐसा करने पे कुछ करता है कोई तो उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाएगी। जी हाँ, देश के खिलाफ बोलने पे सदस्यता रद्द कर दी जाएगी, तो फिर वो किया गया, कोई इलीगल नहीं किया गया है, कोई गलत नहीं किया गया है।
अच्छा, जो नरेंद्र मोदी जब आए तो सब सबका कहना है कि नरेंद्र मोदी आए हैं तो हिंदुस्तान का अस्तित्व बचा हुआ है, आप इस पे क्या कहेंगे?
हम ये कहेंगे सबसे पहले अपने Bihar को देख लीजिए, हमारे मुख्यमंत्री गंजेरी छाप, दारू बंद करवा के सबको गांजा पियाने के लिए देख लीजिए, वहाँ पे महावीर मंदिर के सामने गांजा बिकता है, फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है।
हाँ, सबसे पहले कमी
सबसे पहले सबसे पहले मुख्यमंत्री का कमी है दारू बंद करवा के गंजेरी छाप। प्लस जितने भी दारू में जो जो छोटे वाले माफिया हैं, जो भी आज के डेट में छोटे वाले माफिया है, प्रशासन के यहाँ जाके देख लीजिए कि दारू पी रहे या नहीं। इसमें नीतीश कुमार को दारू बंद करने से प्रशासन की इनकम बढ़ गई है और कुछ नहीं हुआ।
यहाँ पाँच पाँच
आपको लग रहा है कि
अभी पाँच मिनट आप आप पाँच मिनट में दूध मंडी पीछे है, वहाँ पे जाइए, दारू दारू को दारू का बोतल आपको दिखेगा।
तो यह प्रशासन को ये सब पता नहीं है?
और जब यहाँ पर प्रशासन को सब चीज़ पता है, प्रशासन अननोन है। और रही बात ये डबल इंजन की सरकार है, कभी वो कहता है, कभी ये कहता है, कभी वो कहता है। अरे कोई करने वाला रहेगा तब ना। अभी पूरे भारत में जितना यहाँ पूरे भारत में जितना Bihar का पटना जंक्शन से बस स्टैंड की दूरी जितनी है, उतनी देश में कहीं भी बस स्टैंड स्टेशन से इतनी दूरी नहीं होती है। आज किराया गया से पटना का 120 रुपया भाड़ा है बस का, और यहाँ से बस स्टैंड जाने के लिए भाड़ा पचास रुपया है। तो पूछ ली, सोच लीजिए कि कितनी ये नीतीश कुमार की दिमाग है कि पचास रुपया यहाँ जो उतरेंगे वो पचास रुपया पहले देंगे, बढ़िया बस स्टैंड जाएंगे और वहाँ से 120 देंगे तो गया, यानी वही भाड़ा 170 रुपया हो गया। तो ये तो नीतीश कुमार का Bihar बचाओ नहीं, Bihar Public को लुटाओ अभियान चल रहा है। पूरे पूरे भारत में बस स्टैंड पटना जग मतलब कि स्टेशन से नज़दीक होता है। यहाँ उतरते थे लोग, पैदल जाते थे, बस स्टैंड चल जाते थे, मीठापुर बस स्टैंड था। अब वहाँ जाने के लिए लोगों को सोचना पड़ता है, पहले दस बार सोचते हैं कि पचास रुपया यहाँ, चालीस रुपया, पचास रुपया। मेट्रो ठीक है चलेगी, लेकिन मेट्रो में क्या पैसा नहीं लगेगा? यहाँ तो लोग पैदल भी चल के जा सकते थे, पैदल भी लोग चले जाते थे। कोई भी उतरता था, गरीब आदमी उतरता था, बाहर से काम करके आता था, चल जाता था पैदल। अब लोग पूछते हैं बस स्टैंड कहाँ गया, तब बढ़िया बस स्टैंड। अब टेम्पू वाला पचास रुपया भैया लेंगे तब जाएंगे। अकेले है बेचारा एक आदमी पचास रुपया, अब एक आदमी अर्जेंट में बस पकड़ना है तो उसको दो सौ रुपया देना पड़ेगा।
अगर अगर बीजेपी सरकार आती है तो आपको लगता है भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा?
सरकार किसी की भी हो, भ्रष्टाचार खत्म नहीं होगी, लेकिन ये है कि प्रधानमंत्री जो स्कीम चला रहे हैं डायरेक्ट वाला, जो सेंट्रल से डायरेक्ट वाला, उसके आगे वो बहुत बढ़िया एजेंडा है, जिससे गरीब फुटपाथियों को सब, सभी को कुछ न कुछ कुछ न कुछ मिला है, लेकिन कांग्रेस की सरकार में आज तक कुछ नहीं मिला है। आज स्टेट में यहाँ हम पटना जंक्शन पे ठेला फुटपाथ दुकान मतलब ये दुकान लगाते हैं, ठीक है, हर स्टेट में स्टेशन के बाहर दुकानदारों को मिल गया है जगह, अस्थाई जगह बना के दे दिया गया, हर स्टेट में दे दिया गया, लेकिन यहाँ सरकार कुछ कर ही नहीं रही है। हाई कोर्ट में भी मामला हम फंसाए हुए हैं, मेरे पास पूरा डिटेल्स है हाई कोर्ट का। तो यहाँ सरकार सिर्फ फंसा के रखती है और कुछ करती नहीं है सरकार।
बीजेपी बीजेपी कहती है कि नीतीश कुमार जो पीछे नई दिल्ली का लाल किला का पोस्टर है, बोल रहे हैं वो कि प्रधानमंत्री बनने का एक सपना है, तो क्या आपको लग रहा है कि नीतीश कुमार सपना देख रहे हैं या सच में बन जाएंगे?
जब जब आप अप, जब आप अपना एक शहर नहीं चला पा रहे, Bihar सही से नहीं चला पा रहे, उस कभी उधर जाते कभी उधर जाते, तो कहाँ दिल्ली चला लीजिएगा। जब आप Bihar जब आप Bihar ही नहीं चला पा रहे, कभी पलटू राम ही तो वैसे पलटू राम आरजेडी के साथ नहीं मिलेंगे। देखिए एक बार बता देते हैं, नेता हम लोग को भरमाता है, नेता जनता को भरमाता है। हम कह दिए, वो हमसे पूछ के गए आरजेडी में सटने के लिए, उनका विरोध कर दिया जाए, आरजेडी में अभी इलेक्शन री इलेक्शन करवा दिया जाए। आप गए ना सटने के लिए, आप बीजेपी में फिर आना चाह रहे हैं, ठीक है, बीजेपी अगर लेती है, बीजेपी अलग अलग इलेक्शन करवा ले। जनता को एक बार जागरूक होके दिमाग खोल के कोई Bihar के लिए, खासकर सेंट्रल के लिए हम बात नहीं करें, Bihar के लिए कोई नहीं का बटन दबाए कहानी खत्म हो जाएगा। सबसे बढ़िया बात, कोई नहीं का बटन दबाए कहानी खत्म हो जाएगा।
आपको लगता है मुख्यमंत्री सी नीतीश कुमार फिर से बीजेपी में शामिल होंगे?
आप अभी बीजेपी इसको शामिल ही नहीं करेगी, अगर शामिल करेगी तो अभी बीजेपी एक भी सीट नहीं ला पाएगी, इसमें कुछ नहीं कहा जा सकता। और बीजेपी अगर शामिल करेगी तो एक भी सीट है।
उपेंद्र कुशवाहा भी जाते जाते इतना इल्जाम लगाते हुए गए हैं।
ने, नेता किसी का ना होता, नेता किसी का ना होता, नेता लोग लड़ाई करवा रहा है, आपस में लड़ो मरो, उसको ऊपर से कुर्सी से मतलब है, उसको कुर्सी से मतलब नहीं। एक बार Bihar का पूरा जनता कोई नहीं का बटन दबा दे, नेता तो तुरंत पैर के नीचे आ जाएंगे। बस यही है। और यही बात है, जातिवाद है तो यहाँ तो दबाएगा नहीं भाई, सही बात।
नीतीश कुमार जो
Bihar है ये अंधरा बहरा, जहाँ Bihar का मुख्यमंत्री अनपढ़ है तो वो जातिवाद ही करके जीत सकता है। और तो
लगातार जो समाधान यात्रा ये सब पर निकलते हैं मुख्यमंत्री, उसे क्या वो जनता के बीच में जो रहते हैं कुछ कर रहे हैं या नहीं?
एक मिनट, समाधान यात्रा करना है तो स्टेशन पे आके समाधान यात्रा करें ना, बहुत सारी समस्या हैं। पहले आप पटना जंक्शन को तो ठीक कीजिए आके। लालू जी लालू जी आके पटना जंक्शन में बैठते थे, एक एक चीज का निरीक्षण करते थे अपने से। ये कब आए हैं, कोरोना काल में ये निकले हैं, पहले ये बताइए। कोरोना काल का ही ले लीजिए, सब जगह का मुख्यमंत्री निकला है, ये तो पैक हुआ तो पैके हो गया, इस इन मुख्यमंत्रियों को कोरोना हो गया। कुछ नहीं है, Bihar की जनता बुड़बक है, शुरुआते से बुड़बक है, हम भी बुड़बकी की गिनती में हैं। जब घर में ही बुड़बक है तो बाहर क्या, बाहर वाले को क्या दोष है।
अगली बार वोट आएगी तो किसे देंगे?
सेंट्रल ठीक है, बाकी कोई नहीं का बटन दबाओ, पूरी जनता Bihar में एक बार बस।
महंगाई देखी रही किस कदर बढ़ा है, क्या आप क्या सोचती है इसमें?
हम तो नीतीश जब से मोदी सरकार जब से हुआ तब से बहुत हम लोग का हेल्प आ रहा है। और जगह जगह होटल खुलवाया, जगह जगह हॉस्पिटल खुलवाया, सब मरीज चाहे कोई भूख नहीं मरे। पहले यहाँ क्या था, पटना जंक्शन क्या था, कुछ नहीं था। अब गरीब सबको खाने के लिए हो गया है। तैयो तैयो गरीब सब कह रहा से लालू लालू एथी है, लालू कोई वैसा किया था दीदी तब न जेल गया है। नहीं कुछ करता तो जेल जाता, कभी नहीं जेल जाता है। लेकिन मोदी सरकार लालू से भी अच्छा है। अच्छा
लालू से भी अच्छा, मतलब लालू जी जब थे तो आ, आपको लगता था अच्छा काम करते थे?
नहीं, ये भी बात गलत है। मोदी सरकार जब से थी हुआ तब से बहुत कि सबको भूख नहीं मरने दिया, पैसा में भी नहीं अथी किया।
अच्छा, मोदी सरकार यानी कि Bihar में फिर मोदी सरकार आना ही चाहिए, जो नारा है बीजेपी में, नारा दे सुन रही है, फिर से मोदी सरकार।
हम लोग मोदी सरकार को बुलाएंगे धरती पे, फिर बुलाएंगे हम लोग मोदी सरकार को। मोदी सरकार बहुत अच्छे थे, अच्छे थे।
महिलाओं के लिए वो अक्सर खड़े रहते हैं।
हाँ, महिलाओं के लिए चाहे पुरुष के लिए बहुत खड़े थे।
मेन है देखिए, क्या होता है Bihar में भी हर जगह सेफ नहीं है, तो आप इसे क्या बोलेंगी? Bihar सेफ है अभी लगता है आपको?
होगा सिर्फ लड़का ही लोग चाहे लड़की लोग करने देगा तब ना दीदी। लड़की लोग या लड़के ही लोग लालू के चाहे लालू के समय में अथी था, अब तो और ज़्यादा खराब हो गया है। लालू आएगा या और ख़राब हो जाएगा। मोदी सरकार है तब बहुत किफ़ायत कैले है।
योगी जी अगर यहाँ पे आ गए मुख्यमंत्री के कुर्सी पे तो
हट जाएंगे। मोदी सरकार के आते आते लालू
मोदी जी के मोदी जी के साइड भी, बीजेपी के साइड में तो योगी जी हैं।
होगा, क्या नहीं होगा।
तो अगर योगी जी जैसे यूपी में योगी जी काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, तो Bihar में भी आ गए अगर कुर्सी पे, तो मुख्यमंत्री के कुर्सी पे अगर आ गए तो
आ गए तो कोई बात नहीं है, और अच्छा बात है, और अच्छा बात है। वो आए तो वो आए तो
ठीक है। तो इस बार मोदी जी, यानी आप कह रही है कि इस बार मोदी जी ही आए?
हाँ, मोदी जी आएंगे तो बहुत अच्छा है। हम लोग मोदी जी को कुछ नहीं, हम लोग गलत देखे हैं ना देखेंगे, हम लोग उनको अच्छा देखेंगे, देखे हैं देखेंगे मोदी।
तो आपने लोगों का सुना, आ, कोई भी सरकार हो, यानी बीजेपी सरकार यानी मोदी सरकार अगर आती है तो अच्छा काम करेगी। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे the HD news. धन्यवाद।